जय हिंद बच्चे, आज हम लोग क्लास सेवन का टाइम एंड मोशन पढ़ेंगे और यह सभी बच्चे के लिए ज़रूरी है जो तैयारी कॉम्पिटिटिव के कर रहा है। तो हम लोग एक शायरी के साथ हम लोग शुरुआत करते हैं। ये ज़िंदगी है हँसी, यह ज़िंदगी है हँसी, इससे प्यार करो, अभी है रात तो सुबह का इंतज़ार करो। वे पल भी आएगी जि, जिसकी ख्वाहिश है आपको, वो भी पल आएगी जिसकी ख्वाहिश है आपको। रब पर रखो भरोसा और संघर्ष पर विश्वास करो। जय हिंद मेरे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम लोग। आज टाइम एंड मोशन पढ़ेंगे। देखिए टाइम तो समय समझ में आ रहा है कि टाइम जो हम लोग के घड़ी में चलता है वो फिर समय कहते हैं, जो है ना, सो जो समय पल बीत रहा है उसको हम लोग टाइम कहते हैं। परंतु मोशन क्या हुआ, जैसे मान लीजिए कि मेरा मुंह जो भी बोल रहा है तो मोशन कर रहा है, इसका मतलब कि मोशन जो होता है, जो भी कोई गतिमान वस्तु है वह क्या हो जाएगा मोशन में। परंतु बताइए कोई व्यक्ति रेस्ट में है तो उसको नहीं मोशन बोलेंगे, यस वो भी मोशन बोलेंगे, परंतु उसका रे मोशन का टाइप बदल जाएगा और रेस्ट मोशन हो जाएगा। अब मोशन के रेस्ट मोशन हो जाएगा, एक आपका एक मोशन हो जाएगा आपका जो समय के साथ उसका वेरिएशन होता है, जो अपना समय के साथ पोजीशन चेंज करता है, है ना, तो उसको कहते हैं हम लोग मोशन कहते हैं। जब कोई ऑब्जेक्ट है अगर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक चला गया है ना, उसके लॉन्गेस्ट डिस्टेंस, लॉन्गेस्ट पाथ को हम लोग डिस्टेंस भी बोलते हैं, और जब शॉर्टेस्ट पाथ को उसको क्या बोलते हैं हम लोग डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। अब आते हैं हम लोग, कह रहा है कि, कि हम लोग समझ गए, most of our action depend on time, और अधिकतर जितना क्रिया होता है वह टाइम पर निर्भर करता है। We need to the measure time for various reason such as the instant how to long active to the complete. कह रहा है कि हम लोग क्या करना चाहिए, टाइम को हम लोग मेजरमेंट करने के लिए बहुत सारे डिवाइस की भी ज़रूरत पड़ता है। ध्यान देंगे, measurement of time using the का पीरियोडिक मोशंस। कह रहा है कि हम लोग मेजरमेंट टाइम को मेजर करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे। देखिए पहले टाइम को मेजर करने के लिए बहुत सारे ऑब्जेक्ट यूज किया करते थे, जैसे सिंपल पेंडुलम है, या सिंपल पेंडुलम देखिए क्लॉक वाइज चलने वाला, तो यह आपका लेंथ हो जाएगा, सिंपल पेंडुलम का ही बब हो जाएगा जब मतलब कि लोहा का बना रहता है, यह जब मूव करेगा तो यह आपका मीन, यह आपका मीन पोजीशन हो जाएगा, या एक्सट्रीम पोजीशन हो जाएगा, मीन पोजीशन एक्सट्रीम पोजीशन। तो इस तरह से देखिए घड़ी में लगा हुआ ये पेंडुलम। अगर simple pendulum consist of a small metallic ball of heavier masses known as bulb suspended from rigid stand and the by weightless and the inexhaustible string. कह रहा है कि उसमें एक, एक मतलब कि एक स्ट्रिंग में धागा में बना रहता है और वो मतलब कि जिसका बब इसका मेटालिक बना रहता है और कहता है वह कंटिन्यू आपका मतलब कि मूव करता रहता है। उसके अनुसार मतलब कि टाइम लोग मेजरमेंट भी पहले करते थे, यह जब मूव करता था पहले तो वो ग्रेविटेशनल के कारण लोग बब के कारण वो मूव करता था, तो इसलिए उसको मेजर लोग करते थे। अब कह रहा है कि हम लोग के टाइम मेजर करने के लिए बहुत सारे घड़ी भी आ गया, वा, वॉच आ गया। तो यूनिट ऑफ टाइम जो हम लोग मानते हैं, है ना, ऐसा है ना बेसिक यूनिट ऑफ टाइम तो हम लोग सेकंड मानते हैं, इसे हम लोग मिनट भी मानते हैं, आवर भी मानते हैं, परंतु बेसिक यूनिट जब टाइम जो होता है वो हम लोगों को सेकंड मानते हैं। Method of the measuring the time period of the pendulum, कैसे हम लोग को मेथड है, तो ये हम लोग के बहुत सारा मतलब कि हम लोग को जब यहाँ देखिए यहाँ पर जो लेंथ है, लेंथ के अनुसार हम लोग क्या करता है, वेरी कर जाता है। तो यह यह आप उसके अनुसार हम लोग के लेंथ के आधार पर हम लोग पेंडुलम का जो है टाइमिंग बताता है। कह रहा है ध्यान देंगे कि time recorded the T and the around the twenty five twenty five oscillation में होता है। Dividing the total time taken by number of the oscillation, जितना अगर मान लीजिए टाइम टेकन किया हुआ है उतना में लगा के ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर देते थे तो उसलिए हम लोग को टाइम पीरियड निकल जाता था। और remember the slight the change in the initially displacement does not affect the time period on our pendulum. कर यह दिमाग रखना जरूरी है कि स्लाइटिंग चेंज होता है डिस्प्लेसमेंट में, कोई उस मतलब पेंडुलम को हमारे मतलब कि टाइम पीरियड में चेंजिंग नहीं ला सकता है, समझ गए। चलिए पेंडुलम के बारे में समझते हैं, पेंडुलम किससे कहते हैं। तो वह मेटालिक बल्ब जो मतलब कि स्ट्रिंग के साथ मतलब कि हैंग रहता है, है ना, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, सिंपल पेंडुलम कहते हैं, जो मीन पोजीशन से स्टीम, मीन पोजीशन से स्टीम पोजीशन तक जाता है, मीन पोजीशन से स्टीम पोजीशन तक जाता है, उसको हम कहता है आपका सिंपल पेंडुलम कहते हैं। मोशन का होता है कि हम लोग देखिए आते हैं, हम अब देखते हैं हम लोग रेस्ट मोशन और का रिलेटिव मोशन के बारे में जानते हैं। रेस्ट मोशन होता है जब कोई भी ऑब्जेक्ट आता है किसी रिलेटेड अगर रेस्ट में है, वो डिस्टेंस नहीं चेंज कर रहा है तो उसको बोलते हैं हम रेस्ट मोशन बोलते हैं। अगर जब कोई ऑब्जेक्ट का आता है किसी रिलेटेड अगर मोशन कर रहा है, है ना, वो पोजीशन आपका चेंज कर रहा है कंटिन्यू, तो उसको हम क्या कहते हैं, मतलब कि रिलेटिव मोशन कहते हैं। जैसे मान लीजिए वो जैसे यहाँ से यहाँ आ गया तो इसके रिलेटेड का पोजीशन चेंज कर दिया, इसे बोलेंगे यह पार्टिकल मोशन में, परंतु इसके रिलेटेड जस का तस अगर रह जाएगा तो कहेंगे कि पार्टिकल रेस्ट में है, समझ गए। तो रेस्ट मोशन अगर का था जी, रेस्ट मोशन और रिलेटेड मोशन समझ गए। कह रहा कि स्पीड का होता है, तो स्पीड का होता है total distance taken by time equal to speed होता है। Total distance taken by time equal to speed होता है। और कह रहा है कि वह स्पीड का ऐसा यूनिट जो होता है वो मीटर पर सेकंड होता है। क्या होता है, ऐसा यूनिट होता है मीटर पर सेकंड, कभी किलो आवर भी लोग लेते हैं, परंतु जो आपका जो जनरल होता है, है ना, ऐसा यूनिट, तो उसको हम लोग स्टैंडर्ड ऐसा यूनिट तो मीटर पर सेकंड ही हम लोग लेते हैं।
अब देखते हैं स्पी-, स्पीड डिस्टेंस टाइम कह रहा कि यूनिफॉर्म मोशन। यूनिफॉर्म मोशन किसे कहते हैं? जब भी कोई व-, वस्तु, a body said to be uniform if the का cover equal distance in equal interval of time. कह रहा कि जब भी कोई वस्तु equal distance, equal interval of time equal distance तय करता है तो उसको यूनिफॉर्म मोशन कहते हैं। परंतु जब वही जैसे एग्जांपल, a car moving on straight path at the constant speed is uniform motion. जब भी कोई कार चाहे गाड़ी चाहे कोई व्हीकल्स जब रोड पे का आता है एकदम यूनिफॉर्म एक कांस्टेंट स्पीड से चले, जैसे पंद्रह की स्पीड से चल रही है तो पंद्रह का हमेशा चले तो उसको बोलते हैं यूनिफॉर्म। परंतु जब कोई कार अगर पंद्रह सोलह सत्रह अठारह हमेशा उसका स्पीड बदलते जा रहा है तो उसको कहेंगे नॉन यूनिफॉर्म। तो बोलेंगे body said to non uniform motions when the travel equal unequal distance. क्या कर रहा है? अनइक्वल डिस्टेंस। अनइक्वल डिस्टेंस इस मान लें कि उसका हमेशा डिस्टेंस बदलता रहा है, है ना, इन इक्वल इंटरवल टाइम। क्या याद रखिए अगर टाइम जो हमेशा था इंटर, इंटरवल एक के बाद दूसरे में आएगा, परंतु वो मोशन का आता है जब डिस्टेंस का आता है एक मिनट में वो दो किलोमीटर कभी तय करेगा, कभी पाँच मिनट तय करेगा, बीस मिनट तय करेगा। तो यह जो का यह बीस किलोमीटर या पाँच किलोमीटर एक किलोमीटर वो कैसा बनाएगा? नॉन यूनिफॉर्म बनाएगा, मतलब कि उसका यूनिफॉर्म नहीं है, कांस्टेंट उसका स्पीड नहीं है, वेरिएबल स्पीड हो गया, उसका स्पीड जो होगा चेंज हो जा रहा है। तो यह क्या आएगा? Non uniform of motion. Graph जो बनाएंगे बार ग्राफ बनाएंगे, पी का था पाई चार्ट बना सकते हैं, लाइन ग्राफ बना सकते हैं, जो डायग्राम बना सकते बना सकते हैं। Graphical representation, information about the movement data from the total distance cover at the different time during the movement can be recorded and represented in the का था picture pictorials form in the different way such as. Correct, जो पिक्चुअल फॉर्म है पिग फिगर के माध्यम से हम बहुत सारा तरीका से दर्शा सकते हैं, चाहे वो ब-, बार ग्राफ हो, चाहे पाई चार्ट हो, लाइन ग्राफ हो, इस तरह से हम लोग डायग्राम ड्रॉ कर सकते हैं। इसे यहाँ डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो है यहाँ पे लाइन से डिनोट क्यों किया गया, यहाँ पर देखिए बता रहा है कि यूनिफॉर्म स्पीड है, क्या है यह यूनिफॉर्म स्पीड है, क्योंकि यहाँ पर ध्यान देना जरूरी है कि यह स्ट्रेट लाइन जा रहा है, जितना अगर यहाँ पर स्पीड होगा उसका सगरो स्पीड उसका वही होगा। डिस्टेंस टाइम ग्राफ जितना इसका स्पीड अगर यहाँ पर होगा उसी स्पीड में वह सब चल रहा होगा, मतलब कि ऐसा स्पीड यह यूनिफॉर्म स्पीड है। कैसा स्पीड है? यह यूनिफॉर्म स्पीड है, मतलब कि equal distance travel in equal interval of time. हमेशा जैसे दस के बाद दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस ऐसे जा रहा है, एक दो तीन चार पाँच मिनट, तो दस, दस बाई एक, बीस बाई दो, तीस बाई तीन, तो यह क्या हो गया सब में अच्छा देखिए क्या इसका आंसर कितना आ रहा है, दस दस आ रहा है, मतलब कि कांस्टेंट स्पीड से यहाँ पर ग्राफ आएगा। मतलब कोई भी गाड़ी जब चलेगा दस की स्पीड से चाहे बीस की स्पीड से, वो अपना कांस्टेंट स्पीड बना के चलता हो, कभी चेंज ना करता हो, तो वह यूनिफॉर्म स्पीड कहलाएगा। तो ये, ये ग्राफ किसको बता रहा है? यूनिफॉर्म बताएगा। जब यह ग्राफ घसक के अगर हसम सीधा आ जाता है ना, स्ट्रेट आना चाहिए, बस कहूँ ग्राफ होना चाहिए स्ट्रेट, तो वह समझ जाए कि वह कांस्टेंट हो जाए। परंतु जब किसी के पार्ले आ जाता है ना, तो सोचिए वो क्या हो गया, वो जीरो हो गया। देखिए ये बता रहा है आपका, ये आपका हो गया आपका बार ग्राफ से। तो बार ग्राफ से देखिए डिनोट कर रहा है ना कि यह ग्राफ जो है हमेशा देखिए यूनिफॉर्म बता रहा है ना कि ये आपका सीधा जा रहा है, यह ग्राफ यहाँ से देखिए यह स्पीड हुआ, यह स्पीड हुआ, यह स्पीड हुआ। तो यह स्पीड का तो टाइमली टाइमली सब बता देते हैं, होगा बार ग्राफ। और इसको पाई चार्ट देखिए, पाई चार्ट इसका स्पीड स्पीड था जीरो, देखिए जीरो जीरो टाइम में बीस के था, जीरो का था, फिर वो चालीस हो गया, साठ हो गया, इस तरह से ग्राफ इसका बदलते जा रहा है। तो ये पाई चार्ट हो गया, क्या हो गया ये पाई चार्ट हो गया। तो ये भी यूनिफॉर्म चल रहा है। तो हम लोग देखिए मेन है कि आपको किस तरीका से आपका डायग्राम ड्रॉ करने आ रहा है, नहीं डायग्राम ड्रॉ करने आ रहा है, तो वो मेन है कि आप पे थोड़ा सा निर्भर करता है, थोड़ा सा टाइम दीजिएगा तभी निकल पाएगा। देखिए जीरो से बीस किलोमीटर के यह ग्राफ हो गया, फिर से क्या होता है बीस से चालीस ग्राफ यह हो गया, चालीस से साठ हो गया, साठ से अस्सी, अस्सी से सौ, सौ से ज़्यादा। तो ये आपका ग्राफ ऐसे बनते जा रहा है, यूनिफॉर्मली बन रहा है। तो ये आपका हो गया, यह हो गया क्या पाई चार्ट, यह होगा बार ग्राफ, समझ गए, ये आपका हो गया लाइन ग्राफ, ये क्या हुआ लाइन ग्राफ हो गया। ओके, आगे को बढ़ते।